हेलो गाइज, ये वीडियो स्पॉन्सर किया है ट्रेडर सेंट्रल ने और इनके ऊपर मैं एक वीडियो पहले से ही बना चुका हूँ। ट्रेडर सेंट्रल फंडिंग प्रोवाइड करते हैं रिटेल ट्रेडर्स के लिए, तो अगर आपको क्लाइंट साइन अप करना है, आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से साइन अप कर सकते हैं। वहां पर आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा ये ट्रेडिंग टूल्स भी प्रोवाइड करते हैं जैसे कि पोर्टफोलियो ट्रैकर और कॉपी ट्रेड सॉफ्टवेयर, तो आप इसमें अकाउंट खोल सकते हैं।
Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के forex Market Analysis में आपका स्वागत है। जैसे मैंने पिछले दो अपने फोरकास्ट एनालिसिस में बताया है कि हमारी जो वेबिनार की सीरीज चली हुई है वो Tickmill के साथ चली हुई है। आप वहाँ पर register कर सकते हैं जो हर थर्सडे को होती है। अभी तक दो वेबिनार हम कर चुके हैं। जो नेक्स्ट दो वेबिनार होंगे वो आने वाले थर्सडे को होगा और एक ट्यूसडे को होगा थर्टी फर्स्ट मई को। मैं आपको बता देता हूँ जिनको नहीं पता है कैसे register करना है, तो आप या तो मेरे इंस्टाग्राम चैनल forex dot salary जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाके उस पर कनेक्ट करेंगे और वहाँ पर बायो में जो लिंक है फॉरेक्स डॉट सैलरी, ये वाला मेरा चैनल है, यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर मैंने लिंक दिया हुआ है जो आप यहाँ पर उससे register कर सकते हैं। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा Tickmill की वेबसाइट पर जाएंगे और वहाँ पर वेबिनार में register कर सकते हैं, या फिर आप Tickmill की वेबसाइट पर सीधे जाइए, भले ही आप क्लाइंट हो या ना हो, आप इनके क्लाइंट के यहाँ पर वेबिनार सेक्शन में जाएंगे, इस वेबिनार पर क्लिक करेंगे तो ये वेबिनार सेक्शन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट वेबिनार होने वाला है, जैसे मैंने बोला ट्वेंटी सिक्स मई को है, जो आप यहाँ पर देख सकते हैं the ultimate technical analysis master class in Hindi. तो यहाँ पर आप मेरा नाम देख सकते हैं, आप इस पर जाइए, क्लिक कीजिए और ये पेज खुल जाएगा और यहाँ पर आप register कर सकते हैं, भले ही आप नॉन क्लाइंट हो, एग्जिस्टिंग क्लाइंट हो। और जो दो वेबिनार हम ऑलरेडी कर चुके हैं ट्वेल्थ मई, नाइनटीन्थ मई का, और जो आने वाले दो वेबिनार हैं उनकी डिटेल्स यहाँ पर हैं। तो ये वाले वेबिनार हम आने वाले दिनों में करेंगे, जो शेड्यूल वहाँ पर है, तो आप register करना चाहें यहाँ पर कर सकते हैं। अब चलते हैं हम अपने फोरकास्ट एनालिसिस में फॉरेक्स फैक्ट्री के कैलेंडर में। तो गाइज यहाँ पर हमें ट्वेंटी सेकेंड मई से ट्वेंटी एट्थ मई के फॉरेक्स फैक्ट्री कैलेंडर में, और ये वाला जो कैलेंडर आप देख सकते हैं, अगर आप देखें मंडे को कोई ज़्यादा न्यूज़ नहीं है, यहाँ पर कैड में भी बैंक हॉलीडे है और कुछ मेजर न्यूज़ नहीं है। जस्ट नाइन फोर्टी फाइव पी एम पर आप यहाँ पर देख सकते हैं बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर बैली स्पीक करेंगे, तो पाउंड में कुछ वहाँ पर वॉलेटिलिटी हो सकती है दस बजे के आसपास। ट्यूसडे को यूरो के ऊपर एक बजे, या फिर आप शाम को देख सकते हैं सात बजे से दस बजे तक के बीच में, क्योंकि यहाँ पर यूएसडी के ऊपर काफ़ी न्यूज़ है और जो फेड के चेयरमैन है पावल वो स्पीक करेंगे। और उसके बाद वेंसडे को इंपॉर्टेंट रहेगा न्यूजीलैंड के लिए, क्योंकि यहाँ पर ऑफिशियल कैश बैंक रेट है जो कि एक्सपेक्टेड है, इंक्रीज है, और देखिए वन पॉइंट फाइव से टू है, ऑलमोस्ट टू होगा, अगर टू होगा या उससे ज़्यादा होगा न्यूजीलैंड के लिए उतना बेटर रहेगा, तो हम एक्सपेक्ट करेंगे। और क्या उनकी मॉनेटरी पॉलिसी में स्टेटमेंट में क्या चेंजेस होते हैं, रेट स्टेटमेंट, तो यहाँ पर काफ़ी वॉलेटिलिटी रहेगी एनजेडी पेयर में, एनजेडी यूएसडी में और उससे रिलेटेड जितने भी पेयर हैं। उसके बाद कॉन्फ्रेंस, तो ये टाइम पूरा आप एनजेडी के लिए देख सकते हैं। उसके बाद अगर आप देखें साढ़े ग्यारह बजे एफओएमसी की मीटिंग मिनट्स हैं जो कि रात के ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह बजे होंगी यूएसडी के ऊपर। थर्सडे कोई ज़्यादा मेजर इवेंट नहीं है, जस्ट छः बजे के आसपास आप देख सकते हैं यूएसडी, और फ्राइडे पे भी आप छः बजे के आसपास यहाँ पर देख सकते हैं जो पीसीई प्राइस इंडेक्स है उसके बारे में। तो ये न्यूज़ है जो आने वाली है, आप अपनी ट्रेड अकॉर्डिंगली प्लान कीजिए, जस्ट न्यूज़ के बीच में मत फंसिए, पर न्यूज़ को एनालाइज कीजिए, देखिए क्या न्यूज़ आई है, कैसा इंपैक्ट हो सकता है, और उसके बाद अपने सेटअप को ट्रेड कीजिए। अब चलते हैं हम अपने फोरकास्ट एनालिसिस में।
तो पहला पेयर गाइज हमारा यूरो यूएसडी, हम फोर आवर के चार्ट में हैं और ये आप देख सकते हैं हमारा पिछले हफ्ते का फोरकास्ट। हम यहाँ पर थे सिक्सटीन मई के आसपास। यहाँ पर मैंने आपको बताया था हम यहाँ से रिट्रेसमेंट देखेंगे क्योंकि यूएसडी पूरी तरीके से ओवर वैल्यूड है, नीचे की तरफ मार्केट काफ़ी मूव हो चुकी है। हमें इस सपोर्ट को ऑब्जर्व करना था, अगर इसको ब्रेक करती फिर हम नीचे की तरफ टारगेट देखते, पर मैंने आपसे कहा था कि मोस्ट प्रोबेबली मैं एक्सपेक्ट करूँगा मार्केट ऊपर की तरफ रिट्रेस करेगी। और यहाँ से आप देखिए जो मूवमेंट मैंने आपको बताई थी, पहला टारगेट ये, दूसरा अल्टीमेटली है, और अगर मैक्सिमम जाती हुई हम यहाँ तक का देख सकते हैं। आप देखिए मार्केट सीधा वहाँ से कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ ही गई है, जो हमने टारगेट यहाँ पर बताए थे। अब आने वाले हफ्ते में यूरो यूएसडी में क्या देख सकते हैं, तो गाइस सीधा शार्प मूवमेंट नीचे की तरफ आपने देखी, यहाँ पर कंजेशन हुई, दोबारा मार्केट अब यहाँ पर क्या है, एक ये रिट्रेसमेंट ऊपर की तरफ है और ये कहाँ पर हो रही है, एक चैनल के अंदर हम यहाँ पर ऊपर जा रहे हैं, सपोर्ट को इसने होल्ड किया। अब हम कहाँ पर आ चुके हैं, अगेन डेंजर एरिया में, जो मैंने यहाँ पर बताया था कि ये एरिया जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ से हमें देखना होगा मूवमेंट क्या मार्केट यहाँ से बिहेव करती है, क्या ये इस एरिया जो कि आप देख सकते हैं रेसिस्टेंट 1.06246 इसको ब्रेक करती है ऊपर की तरफ या नहीं। अगर ब्रेक करे चैनल के अंदर जाती है फिर हम ऊपर की टारगेट देख सकते हैं 1.07921 या अल्टीमेटली 168 के आसपास। मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि यहाँ से मार्केट, ये जो एरिया आप देख रहे हैं 1.04634 जो लास्ट सपोर्ट है, अगर मार्केट नीचे आती भी है इसको होल्ड करे, अगर इसको नीचे ब्रेक करेगी फिर हम नीचे कंटिन्यूसली जाएंगे, ये पूरा सपोर्ट थी उसको रिटेस्ट कर सकती है और ये अगर ब्रेक ना करे फिर हम नीचे की तरफ भी मूवमेंट देख सकते हैं। डिपेंड करता है यूएसडी किस तरीके से आएगा, किस तरीके से मूवमेंट रहेगी। तो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है क्या मार्केट इस एरिया को होल्ड करती है, इससे ऊपर ऊपर जब तक हम हैं हम इसमें बाई के लिए ही देखेंगे। वो यहाँ पर हम चैनल में भी देख सकते हैं, ये डीप पुल यहाँ पर भी आ सकता है, यहाँ से ऊपर की तरफ। टारगेट जो मैंने आपको बताए हैं आप इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं। इस एरिया को माइंड में रखिए, ब्रेक करता है नीचे की तरफ फिर हम यहाँ तक देखेंगे, उसके बाद इसको भी ब्रेक कर सकता है। पाउंड यूएसडी गाइज, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट, यहाँ पर आप देखिए अगेन हम कहाँ पर थे सिक्सटीन मई इस एरिया में मैंने कहा था या तो मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करेगी या फिर ऊपर की तरफ हम टारगेट देख सकते हैं। सेम यूरो यूएसडी की तरह ही ये हमारी पहली रेसिस्टेंस है, दूसरा ये देखिए अब यहाँ से आपकी पहली रेसिस्टेंस तक इसको इसने टच किया और दोबारा से मार्केट अब कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ ही यहाँ पर ट्रेंड में है। अब आने वाले हफ्ते में पाउंड यूएसडी में क्या देख सकते हैं, तो सेम गाइज यूरो यूएसडी की तरह ही यहाँ पर भी आप देखिए शार्प मूव नीचे की तरफ, अब मार्केट क्या है रिट्रेस करते हुए ऊपर की तरफ यहाँ पर कर रही है। कहाँ पर आ चुके हैं, अगेन डेंजर एरिया में आ चुके हैं, 1.25856 का ये जो एरिया है। हमें देखना होगा क्या ये इसको ब्रेक करे, मूवमेंट दे, उसके बाद फिर हम टारगेट देखेंगे 1.29। डिपेंड करता है यूएसडी के ऊपर कैसी न्यूज़ आए, किस तरीके से मार्केट वहाँ पर मूव करे। तो अभी सेंटीमेंट है, अभी ये रिट्रेसमेंट है, इसका मतलब ये नहीं कि रिवर्सल स्टार्ट हो चुका है, अभी ऐसा मैं नहीं कहूँगा। हमें इस एरिया को ऑब्जर्व करना है, अगर हम इसको ये ब्रेक करेंगे ऊपर की तरफ तब हम ऊपर की तरफ टारगेट देखते हैं। जैसे मैंने यूरो यूएसडी में बताया, यहाँ पर भी आप इस एरिया को देख सकते हैं 1.23509। जब तक हम इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं हम बाई के लिए देख सकते हैं, या यहीं से ऊपर जाए कंसोलिडेट करे फिर ऊपर की तरफ जाए, या यहाँ से डीप पुल बैक ले ऊपर की तरफ जाए फिर अगेन दोबारा से ऊपर की तरफ। अगर इसने इस सपोर्ट को यहाँ पर ब्रेक किया नीचे की तरफ हम यहाँ पर देखेंगे ये 1.20726 यहाँ तक का टारगेट देख सकते हैं। हमारी जो नीचे की सपोर्ट है अभी 1.14 तक है। तो देखते हैं कैसे ये मार्केट बिहेव करती है, ऑब्जर्व करेंगे, उसके बाद हम इसमें ट्रेड लेंगे।
ओ जी गाइज, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट, यहाँ पर हम थे सिक्सटीन मई के आसपास और यहाँ से मैंने आपको बताया था कि हम कंटिन्यूसली या तो मार्केट नीचे की तरफ जाए, ये सपोर्ट एरिया है, यहाँ से फिर हम रिट्रेचमेंट करेंगे, या फिर आप देखिए यहीं से हम रिट्रेचमेंट देख सकते हैं जो इस तरीके से टारगेट आप देखे होंगे। तो कंटिन्यूसली मार्केट उसी एरिया से ऊपर की तरफ गई है जो पहला टारगेट मैंने आपको दिया था, मार्केट वहाँ पर गई और यहीं पर आकर अब इसमें कंसोलिडेट कर रही है। अब नेक्स्ट वीक में ओ जी में हम क्या देख सकते हैं, तो मार्केट ने आप देखिए यहाँ पर ये एक तरीके से रिट्रेसमेंट जो है एक चैनल में सेम यूरो की तरह ही, gbp usd की तरह ही, कोई ज़्यादा यहाँ पर सॉलिड मूवमेंट नहीं है, स्लोली ऊपर की तरफ जा रही है। अभी जैसे मैंने बाकी दोनों पेयर में बताया सेम चीज़, क्योंकि सभी पेयर रिलेटेड हैं एक तरीके से हैं, मूवमेंट यही देखनी होगी। अगर ये जाती भी है तो हम इसी चैनल के अंदर यहाँ पर मूवमेंट देखेंगे। आपका target point seventy two four six seven ये होना चाहिए। इस एरिया को हम ब्रेक करते हैं नीचे तक जाती है, point sixty eight two seven six इस तरीके का टारगेट देख सकते हैं। हमारी नीचे की सपोर्ट जो है वो अभी point sixty five nine three है, बहुत नीचे है। तो मैं यहाँ पर अभी कंटिन्यूसली इसमें देखूँगा कि रिट्रेसमेंट करे और ऊपर तक मार्केट जाए और उसके बाद फिर हम यहाँ से इसमें नीचे की तरफ पुल बैक देख सकते हैं, या अगर ये इसको ब्रेक करेगी फिर हम ऊपर की तरफ मूवमेंट, तो हमारे लिए ये एरिया इंपॉर्टेंट रहेगा। अभी आप बाई करें शॉर्ट टर्म के लिए, इस एरिया से ऊपर रहे बाई कर सकते हैं, टारगेट आप यहाँ तक का इसमें देख सकते हैं। NZDUSD आप यहाँ पर देख सकते हैं पिछले हफ्ते का फोरकास्ट। अगेन यहाँ पर मैंने कहा था हम रिट्रेचमेंट कर रहे हैं कंटिन्यूसली सेम सभी सभी पेयर्स में आप सेम पैटर्न देखेंगे। जब मार्केट में दो हफ्ते पहले हलचल मची थी, उसके बाद ये जो ओवर वैल्यूएशन थी करेक्शन होना जरूरी था, ये तो यहीं पर मार्केट मूव करे या फिर स्लोली ऊपर की तरफ। और वही आप देखिए सेम यहाँ पर वही है जो मैं रिपीट कर रहा हूँ, मार्केट उसी तरीके से रिट्रेस करके ऊपर आ चुकी है। अब नेक्स्ट वीक में एनजीडी के ऊपर काफ़ी न्यूज़ है, उनका ऑफिशियल बैंक रेट का भी डिसीजन है, तो यहाँ पर मैटर करता है कि किस तरीके से मार्केट मूव करे। अगर वो अच्छा रहेगा तो डेफिनेटली आप एनजीडी क्यू में एक बेटर मूवमेंट देख सकते हैं जो कि हायर लेवल तक भी जा सकती है। डिपेंड करता है कि रेट का डिसीजन किस तरीके से आए या फिर दोबारा से मार्केट नीचे की तरफ क्रैश करे। तो हमारा ये सेम जो मैंने बताया आपको, बाकी पेयर्स में भी हम यही टारगेट देखेंगे। कंटिन्यूसली आप रिट्रेसमेंट देख सकते हैं। न्यूज आए क्या इसको ब्रेक करे, एकदम से दोबारा फिर नीचे की तरफ जाए, वो देखना होगा, ऑब्जर्व करना होगा किस तरीके की न्यूज़ आती है। मैं टारगेट अभी देख रहा हूँ, अगर ऊपर के देखूँ point sixty five three eight four, point sixty seven two zero eight यहाँ तक की मार्केट देख सकते हैं। न्यूज़ आने के दौरान ये वॉलेटाइल होगी और दोबारा से अगेन अगर मार्केट ऊपर जाती भी है, अगेन दोबारा से फिर नीचे की तरफ मूवमेंट आप देख सकते हैं। तो ऑब्जर्व कीजिएगा, वेट कीजिएगा कैसे न्यूज़ आती है, नहीं तो अभी आप बाई के लिए ही देखिए जब तक हम इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं, बाई के लिए देखें, इस एरिया को ब्रेक करें फिर हम नीचे की तरफ मार्केट में मूवमेंट देख सकते हैं। यूएसडी कैड गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर थे हम सिक्सटीन मई में। मैंने यहाँ पर आपको बोला था कि यहाँ से मार्केट में हम रिट्रेचमेंट देखना चाहेंगे, थोड़ी सी भी रिट्रेचमेंट मिले उसके बाद नीचे की तरफ मैं टारगेट देखना चाहूँगा। अगर ये इस एरिया को ब्रेक करे ऊपर की तरफ ओके, फिर हम बाई के लिए देखेंगे, लंबा टारगेट देखेंगे। पर यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा है या तो यहाँ से ये नीचे मूवमेंट दे, ये टारगेट एरिया इंपॉर्टेंट होगा, मैं नीचे की तरफ सेल देखूँगा, या यहीं से नीचे की तरफ ब्रेक करे, हमारा पहला टारगेट ये होगा। आप देखें मार्केट कंटिन्यूसली उसके बाद नीचे की तरफ भी ब्रेक किया और फिर डाउन यहीं पर कंसोलिडेट कर रही है। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी कैड में क्या देख सकते हैं, तो हमारे लिए जो एरिया है इंपॉर्टेंट है, सपोर्ट एरिया है जो इंपॉर्टेंट है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं one point two seven three five one का, और मार्केट अभी इससे ऊपर है। अगर मैं आरएसआई में भी यहाँ पर देखूँ, आप देखिए अब यहाँ पर ये आके सॉलिड ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट मतलब कहीं डाइवर्जेंस देना शुरू कर रहे हैं। यहाँ पर मार्केट नीचे गई, ये नीचे गई, पर यहाँ पर आप ऊपर की तरफ मूवमेंट देख सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट नीचे नहीं जाएगी, जा सकती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वीकनेस है जो सेलर में आप देख सकते हैं। तो मार्केट यहाँ पर डाउन जा रही है। अभी मैं कहूँगा जब तक हम मार्केट में इस एरिया से ऊपर ऊपर हैं, आप इसमें बाई के लिए देख सकते हैं। मार्केट यहाँ पर आए, यहाँ से सपोर्ट ले और उसके बाद फिर हम टारगेट ऊपर देखेंगे। इस तरीके से आप ये जो यहाँ पर आप देख सकते हैं one point two eight nine two zero, one point two nine eight two four या फिर अल्टीमेटली यहाँ तक मार्केट एक रेंज में है। ये जो एरिया है अल्टीमेटली इसी रेंज में अगर आप इसे जूम आउट करके देखें तो मार्केट इसी रेंज में यहाँ पर काफ़ी टाइम से चल रही है। तो हमें देखना होगा क्या यहाँ मार्केट इस एरिया को होल्ड करती है। यहाँ पर, यहाँ पर ये अगर नीचे जाती भी है फिर हम इसमें बाई किया, अगर इस एरिया को इसने ब्रेक किया, होल्ड नहीं करा, इस सपोर्ट को ब्रेक किया, फिर हम one point two four three two two का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। तो मेरे लिए एरिया इंपॉर्टेंट होगा, आ, होल्ड करती है, मैं बाई के लिए इसमें टारगेट देखूंगा। जिस तरीके से मैंने बताया ये टारगेट है, होल्ड नहीं करती है फिर हम नीचे की तरफ इसमें सेल के लिए पोजीशन देख सकते हैं। USD JPY guys पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर हम थे 16 मई के आसपास। मैंने कहा था हम कंटिन्यूसली मार्केट में ऊपर जाएंगे। ये एरिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। यहाँ से मैं शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखूंगा, पहला टारगेट ये अल्टीमेटली यहाँ तक। अब देखिए मार्केट यहाँ से थोड़ा ऊपर दी और यहाँ पर अगर आपने किसी ने यहाँ पर इसमें शॉर्ट करने की अपॉर्चुनिटी देखी होगी, जो भी सेटअप आप फॉलो करते हो, सीधा टारगेट कहाँ पर one point two seven two six seven six, वही जो मार्केट में हमने पिछले हफ्ते एनालाइज किया उसी तरीके से मार्केट यहाँ पर डाउन गई है। अब नेक्स्ट वीक में USD JPY में क्या कर सकते हैं, देखिए यूएसडी पूरी, पूरी तरीके से स्ट्रॉन्ग था और यहाँ पर अब रिट्रेसमेंट करते हुए नीचे आ रहा है। आप देखिए नीचे की तरफ मार्केट मूवमेंट है, कहाँ पर दो बार ये सपोर्ट ले चुका है। यहाँ पर भी मैं सपोर्ट कहूँगा, पर यह भी एक तरीके से कहें कि पूरी अच्छी तरीके से सपोर्ट है। अब यहाँ पर फिर ये जंप कर रहा है। इंपॉर्टेंट एरिया है हमारे लिए बन जाता है, क्या मार्केट यहाँ पर इस एरिया को होल्ड करती है। अगर यहाँ पर ये आपको कंजेशन दे, कुछ दे, ऊपर की तरफ ब्रेक करे, फिर हम इसमें बाई के लिए देख सकते हैं। आपका पहला टारगेट one point two nine six hundred या फिर 1.31 के आसपास टारगेट यहाँ पर होने चाहिए। अगर ये इस एरिया को ब्रेक करें, हम नीचे की तरफ one point two five seven three one देखेंगे। डिपेंड करता है मार्केट कहाँ पर जाती है। अगर इस एरिया को भी ब्रेक करें फिर आपकी सपोर्ट बहुत काफ़ी नीचे है। तो, तो मैं यहाँ पर ऑब्जर्व करूँगा इस एरिया को, क्या मार्केट इस एरिया को ब्रेक करती है। अगर मुझे बाई की अपॉर्चुनिटी ऊपर की तरफ मिलती है, इसमें फिर हम बाई के लिए देख सकते हैं। जो टारगेट मैंने आपको बताए हैं, आप यहाँ पर ये टारगेट देख सकते हैं। गोल्ड गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखिए कंटिन्यूसली मार्केट नीचे थी, हम एक सॉलिड सपोर्ट एरिया में थे। तो यहाँ पर मैं, मैं जैसे मैंने बोला था पिछले हफ्ते, मैं यहाँ पर या तो कंजंक्शन देख रहा हूँ या रिट्रेसमेंट ऊपर की तरफ देख रहा हूँ। अगर ये इस एरिया को ब्रेक करें नीचे फिर तो बात अलग है, हमारा काफ़ी टारगेट नीचे की तरफ होगा। पर यहाँ से मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा था उसी तरीके से मार्केट ने यहाँ मूवमेंट किया। हम जो रिट्रेसमेंट देख रहे थे, आप देखिए यहाँ पर रिट्रेसमेंट करके मार्केट कहाँ तक आ गई है। इस एरिया जो मैंने पिछले हफ्ते बताया था यहाँ तक मार्केट है, या अल्टीमेटली जाती हम यहाँ तक का टारगेट देख सकते थे। तो मार्केट स्लोली उसी तरीके से यहाँ पर रिट्रेस कर रही है। अब नेक्स्ट वीक में गोल्ड में क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर देखिए मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर ब्रेक किया और कैसे वो मार्केट में मूव कर रही है। एक यहाँ पर आप देखिए चैनल के अंदर यहाँ पर मूव कर रही है, कोई खास मूवमेंट नहीं है, ज़्यादा मूवमेंट नहीं है। यहाँ से क्या एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, अगेन मार्केट नीचे की तरफ मूव कर रही है नीचे और यहाँ तक भी आ सकती है, तो हमें देखना होगा। मैं यहाँ पर वेट करूँगा, जैसे मैंने यूरो यूएसडी बाकी सभी पेयर में बताया, ये आपका प्राइस 1810 हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। क्या मार्केट इस एरिया को होल्ड करती है, अगर ऊपर जाती है फिर हम अपना टारगेट 1894 ये टारगेट होना चाहिए या 1957। अगर नीचे जाती भी है इस सपोर्ट को अगेन रिटेस्ट कर सकती है दोबारा। तो मार्केट इसी रेंज में या तो यहाँ पर घूम सकती है, हमें वेट करना होगा और ऑब्जर्व करना होगा, इसी के हिसाब से फिर आप ट्रेडिंग लीजिए। तो गोल्ड में भी मैं बाई के लिए अपॉर्चुनिटी देखूंगा, पर स्लोली, ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं देखूंगा। और ये जो मेन एरिया है हमें देखना होगा ये ब्रेक किधर की तरफ करे, ऊपर की तरफ ब्रेक करता है, नीचे की तरफ ब्रेक करता है। तो ऑब्जर्व कीजिएगा इस एरिया को। सिल्वर गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट शार्प डाउन मूवमेंट यहाँ पर थी और यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि अगर हम नीचे कंटिन्यूसली जाते भी हैं तो हमारे ये सपोर्ट होगा, यहाँ से मार्केट ऊपर जाए या फिर यहीं से मार्केट ऊपर की तरफ जा सकती है और हमारा ये टारगेट पहला होना चाहिए और अल्टीमेटली सेकंड यहाँ तक। और आप उसी तरीके से देख सकते हैं मार्केट यहीं से उसने उसको ब्रेक किया और सीधा रिट्रेसमेंट ऊपर की तरफ दी है, जो मैंने पिछले हफ्ते यहाँ पर आपको एनालाइज किया था। अब नेक्स्ट वीक में हम सिल्वर में क्या देख सकते हैं, तो गाइज आप देखिए जो मूवमेंट है आपकी स्लोली मूवमेंट जैसे गोल्ड में या बाकी पेयर्स में आप देख रहे हैं रिट्रेसमेंट सेम उसी तरीके से यहाँ पर हो रही है। हमें देखना होगा अगर ये इस एरिया सेम सेम कॉन्सेप्ट में जो सभी पेयर्स में लगाया है, हमें देखना होगा क्या ये इस एरिया को होल्ड करती है, ऊपर की तरफ मार्केट जाए तो हमारा टारगेट 22.92 हो सकता है या 2436 यहाँ तक के टारगेट हम देख सकते हैं। तो हमें देखना होगा ये कहाँ तक कंटिन्यू करती है, वो यहीं तक जाती है। अगर ये इसको ब्रेक करें हमारे नीचे की सपोर्ट जो है पिछले लेवल रिटेस्ट कर सकती है, जो हमारी नीचे सपोर्ट है अभी वन एट एटीन पॉइंट नाइन टू के आसपास है। तो देखिएगा, वेट कीजिएगा कि मार्केट यहाँ पर कैसा बिहेव करती है, क्या ये कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जाती है तो आपका टारगेट यहाँ पर होना चाहिए। इस एरिया को होल्ड करती है, दोबारा से नीचे आए, फिर हम लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी इसमें देख सकते हैं। तो अगर इसको नीचे ब्रेक करेगी फिर हम नीचे की तरफ मूवमेंट इसमें देख सकते हैं। ऑयल गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर हम थे 16 मई के आसपास। अगर आप यहाँ पर देखें, जैसे मैंने बोला था हम एक यहाँ पर रेंज में चल रहे हैं, यहाँ पर मैं कंसोलिडेशन देखना चाहूँगा और वही कंसोलिडेशन हो रही है क्योंकि अभी डायरेक्शन कुछ है नहीं है। मार्केट ऊपर गई, अगेन नीचे, फिर ऊपर गई, नीचे, तो यही चीज़ें अभी यहाँ पर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी टाइम से मार्केट इसी एरिया में यहाँ पर कंसोलिडेट कर रही है, कोई ज़्यादा बड़ी मूवमेंट मिलेगी नहीं। अगर इस एरिया को ब्रेक भी करें, यहाँ तक का मैंने कहा था, नहीं तो मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये मार्केट इसी तरीके से अभी जिग जैग करे। अब आने वाले हफ्ते में ऑयल में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ पर शार्प मूव ये ऊपर की तरफ गया, अगेन रिट्रेसमेंट करके मार्केट नीचे आई। अब हमें देखना होगा मार्केट कहाँ तक यहाँ पर मूव लेती है। तो अभी अगर आप इसमें बाई की सोचें तो वेट कीजिए, मार्केट नीचे आए इस एरिया में, इस एरिया को होल्ड करे, यहाँ पर रिट्रेसमेंट मिले, उसके बाद फिर आप टारगेट देख सकते हैं 115.76। इससे ऊपर अभी टारगेट मत देखिए, अगर जाती भी है तो 123 का मैं देख सकता हूँ, इससे ऊपर मैं नहीं देखूँगा, नहीं तो आप नीचे की तरफ मूवमेंट देखेंगे अगेन 97.3। मैं जैसे मैंने बोला हुआ है अभी कोई ज़्यादा क्लियर डायरेक्शन नहीं है, तो अभी आप जो है यहाँ पर रेंज में ही इसमें ट्रेड कीजिए। ऊपर की तरफ आप सेल कर सकते हैं, नीचे की तरफ बाई कर सकते हैं अगर आपको बेटर अपॉर्चुनिटी मिले, और शॉर्ट टर्म के लिए आप यहाँ पर टारगेट रख सकते हैं। तो अभी क्लियर डायरेक्शन नहीं है, जब तक कोई न्यूज़ या कुछ मेजर इवेंट ना हो उसके बाद ही हमें पता चलेगा कि हम किधर मूव देख सकते हैं।
बिटकॉइन गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर आप देखें तो मैंने जैसे बोला था कि मैं बिटकॉइन में अब कंजेशन, जिगजैग मूवमेंट या कंसोलिडेशन देखना चाहूँगा, जो भी आप इसको बोलना चाहें, और वही हो रहा है क्योंकि मार्केट काफ़ी ओवर सोल्ड हो चुकी है और इतना मार्केट का नीचे मूवमेंट हो चुका है। अब यहाँ से बायर को कुछ ना यहाँ पर स्ट्रगल देखना होगा क्योंकि सेलर भी किसे ही बेचेंगे जब बायर नहीं होंगे मार्केट में। तो आप देखिए मार्केट में इतनी मूवमेंट यहाँ पर सेम जिगजैग जो मैंने यहाँ पर बताया था सेम उसी तरीके से मार्केट की मूवमेंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। कोई ज़्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं, अगर इसको ब्रेक करती फिर हम ऊपर की तरफ टारगेट देख सकते हो। एज एनालाइज उसी तरीके से मार्केट ने यहाँ पर इसको बिहेव किया है। अब नेक्स्ट वीक में बिटकॉइन में क्या देख सकते हैं, तो देखिए अब सभी जो क्रिप्टोज हैं वो डाउनफॉल में है क्योंकि यूएसडी की मार्केट वो डाउन में है। अगर आप इंडियन स्टॉक भी देखें सभी सभी पेयर्स सभी सभी स्टॉक एक्सचेंज डाउन में है और इस उसी का इंपैक्ट यहाँ पर बिटकॉइन पर भी या बाकी सभी क्रिप्टो करेंसीज पे भी पड़ा हुआ है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं मार्केट कंटिन्यूसली डाउन, वही सेम रिट्रेचमेंट। उसी तरीके से नैस्डैक कहें, डाउ कहें, सभी जगह पे मूवमेंट डाउन है, कुछ रिकवरी हो रही है पर जो बड़े मूवमेंट है वो नीचे की तरफ ही है। यहाँ पर जो आप बिटकॉइन में देखना चाहेंगे तो मैं यही मूवमेंट अभी देखना चाहूँगा जब तक ये इस लेवल को ब्रेक ना करे, आपका थर्टी वन टू फोर एट तक का इसको ब्रेक करे तभी हम थर्टी सेवन थाउजेंड का टारगेट देख सकते हैं। अगर हम नीचे की तरफ ब्रेक करेंगे तो मैंने जैसे बोला था इलेवन थाउजेंड की सपोर्ट है, ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास है, तो हमें देखना होगा। और नीचे जाती भी है तो पहली सपोर्ट आपका ये प्रीवियस सपोर्ट होनी चाहिए। अगर ये नीचे कंटिन्यूसली ट्वेल्व थाउजेंड जो मैं काफ़ी टाइम से यहाँ पर बोल रहा हूँ, पिछले हफ्ते भी आपको बोला था, मैं एक्सपेक्ट करूँगा मार्केट यहीं पर कंसोलिडेट करे, अगर इस एरिया को ब्रेक करे, कुछ वीकनेस मिले यूएसडी में तो ऊपर की तरफ मूवमेंट यहाँ पर आपको मिल सकती है। USDINR गाइस आप देख सकते हैं यूएसडी ऑल टाइम यहाँ पर हाई पर चला हुआ है। आपका रुपीज़ काफ़ी दिनों से यहाँ पर वीकनेस पे है और जैसे मैंने बोला हम एक ऑल टाइम हाई पर हैं, हम इस एरिया में हैं। अभी हमें देखना होगा क्या इंडिया की तरफ से कुछ और मूवमेंट आएगी, बैंक रेट की डिसीजन कुछ और यहाँ पर कुछ स्टेप उन्हें लेने होंगे जो यहाँ पर हमें देख सकते हैं, या फिर यूएसडी बाकी करेंसीज के अगेंस्ट में आप यूरो या वहाँ पर कुछ जब तक मूवमेंट नहीं मिलेगी आईएनआर में भी आप नहीं देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अभी एक्सपेक्ट करूँगा मार्केट यहीं पर अभी कंसोलिडेट करे, कुछ यहीं पर दिखाए, क्योंकि ऊपर की तरफ अभी आपकी कोई रेसिस्टेंस नहीं है। नेक्स्ट एरिया जो है वो 76.435 का है, तो मैं इस एरिया को यहाँ पर ऑब्जर्व करना चाहूँगा। मार्केट इसी एरिया में या तो मूवमेंट करे, अगर वीकनेस रहेगी आईएनआर में या बाकी पेयर्स में यूएसडी स्ट्रॉन्ग रहा तो हम ऊपर की तरफ मूवमेंट यहाँ पर देख सकते हैं। पाउंड येन गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर हम थे सिक्सटीन मई के आसपास, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने कहा था मार्केट ऊपर जाएगी, इस एरिया को ऑब्जर्व कीजिएगा। यहाँ पर कोई भी या तो कैंडल या जो भी है, मैं यहाँ पर फिर इसमें अगर ऊपर की तरफ ब्रेक करे फिर हम इसमें मार्केट में देख सकते हैं सॉलिड मूव हो, नहीं तो मैं तो यहाँ पर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखूंगा। ये मेरा पहला टारगेट है, आपका पहला टारगेट यहाँ पर होना चाहिए, दूसरा यहाँ पर। उसी देखिए मार्केट यहाँ तक टच करी, उसके बाद नीचे, तो हमारा पहला मूव यहाँ से भी आप बाई कर सकते थे और यहाँ पर भी आप इसमें सेल की अपॉर्चुनिटी देख सकते थे, जैसा मैंने अपने फोरकास्ट में पिछले हफ्ते बताया था। अब आने वाले हफ्ते में पाउंड येन में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइज यहाँ से मार्केट सॉलिड मूव नीचे की तरफ, अगेन यहाँ से फिर अगेन सॉलिड मूव नीचे की तरफ। अगर मैं यहाँ पर आरएसआई को भी ऑब्जर्व करूँ तो आप यहाँ पर देखिए क्लियर डाइवर्जेंस आपको मिल रही है। ये आपका हाई एरिया था और ये जो प्रीवियस हाई बना है ये इससे बहुत ऊपर बना है। और यहाँ पर आप देखिए इसमें कितनी डाइवर्जेंस है जो कि लेवल पे है। तो यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट करूँगा मार्केट यहाँ से थोड़ा ऊपर की तरफ मूवमेंट दे, स्लोली हो या ऊपर हो। आपका पहला टारगेट आपका 164.090 या 168 418 के आसपास हो सकता है। हमें देखना होगा, ऑब्जर्व करना होगा। अगर मार्केट इस लेवल को होल्ड करती है तभी हम इसमें बाई के लिए देखेंगे। वो यहीं से ऊपर जा सकता है या थोड़ा नीचे है उसके बाद ऊपर। अगर इसी लेवल को ब्रेक करती है फिर हम 151.162 यहाँ तक का एरिया देख सकते हैं। तो पाउंड येन में मैं बाई की अपॉर्चुनिटी देखूँगा अनलेस मार्केट नीचे की तरफ शार्प मूवमेंट दे और इस सपोर्ट को ब्रेक करके नीचे की तरफ ना जाए। तो गाइज़ ये मेरे इस हफ्ते का फोरकास्ट मार्केट एनालिसिस, आपको हेल्प मिल रही है। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज करते हैं, आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। आप यहाँ पर भी कमेंट दीजिए, आप शेयर कीजिए, जो भी लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं सभी को पता चले। अगर उनको कुछ हेल्प मिलती है प्लीज़ कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि मुझे भी इससे हेल्प मिले। और जैसे मैंने वेबिनार के लिए बताया हुआ है, लाइव वेबिनार में दे रहा हूँ, वहाँ पर अपनी स्ट्रेटजीज वगैरह जो भी शेयर करता हूँ वहाँ पर उनसे सीख सकते हैं, आप उनसे फ़ायदा उठा सकते हैं। और आने वाले टाइम में मैं यूट्यूब पर भी उन्हें डालने की कोशिश करूँगा। तो अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.